सभी को नमस्कार दोस्तों, आज हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि Dr Pawan Kumar वैसे हमारे खास मित्र भी हैं और इस बार आप जानते हो इनका फाइनल सिलेक्शन यूपीएससी में हुआ है, पाँच सौ इक्यावन रैंक आई है और अभी सिविल सेवाओं में जा रहे हैं, तो ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। और आज हमारे से मिलने आए हैं, मतलब पवन जी नागौर से बिलोंग करते हैं और मैं सीकर से बिलोंग करता हूँ, तो इनका प्यार देखिए आज मतलब हमें मोटिवेट करने के लिए भी आए हैं और साथ में मिलना भी हो गया, बहुत अच्छी हमारे लिए बात है। तो आज हम इस वीडियो में आपको कोशिश करेंगे, आपके बहुत सारे सवाल कई बार आप कमेंट करते हो वो भी पूछने वाले हैं और पवन जी आपको अच्छे से गाइड भी करने वाले हैं। तो पवन जी सबसे पहले आपका स्वागत है।
धन्यवाद धर्मेंद्र जी, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि अपने यूट्यूब परिवार पे मैं आ रहा हूँ और मुझे सबसे पहले मिलना चाहिए था, एक्चुअल मैं थोड़ा लेट हो गया क्योंकि आपके साथ एक साल से पिछले मैं जुड़ा हुआ हूँ और इस चीज़ का मेरे रिजल्ट में बहुत फ़ायदा रहा। मेरे हंड्रेड मार्क्स जीएस में इम्प्रूव हुए, तो इसलिए मेरा ये नैतिक कर्तव्य था कि मैं आपसे मिलूँ तो, और मैं थोड़ा लेट हो गया, लेकिन कोई बात नहीं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, यूट्यूब परिवार को भी।
तो पवन जी जैसे आपका फाइनल रिजल्ट आया और हमें पहले हम जो बात कर रहे थे कि यार ये रैंक आ सकती है हमारा, मतलब कहीं ना कहीं होने वाला तो है, क्योंकि हम इस चीज़ को लेकर काफ़ी श्योर थे। तो पहला आपका क्या रिएक्शन था जब आपका आपने पीडीएफ फाइल में आपका नाम देखा?
वहाँ मैं उस टाइम जयपुर में था और वहाँ जो ओटीएस में हमारी आरएस वाली ट्रेनिंग चल रही थी, तो एक फ्रेंड आया और उसने पीछे जो चेयर थी बोला कि पवन जी रिजल्ट आ गया, क्योंकि ओटीएस में भी लगभग सब लोगों को पता था कि हाँ भाई ये पवन जी है, ias interview दे के आए थे। और मुझे ये तो श्योर था कि मैंने कह दिया था दोस्तों को, मैंने कहा कि लिस्ट में नाम आ जाएगा, अब वो डिपेंड करता है मेरे लक कैसा है कि कौन सा रैंक आए। तो मतलब अब ये मेरा लास्ट अटैम्प्ट था, तो ये मेरे लिए मोमेंट एक अद्भुत मोमेंट था। और ये मैं सोचता हूँ कि जो मिलियंस जो युवा है, जो लोग एक सपना देखते हैं, बड़ा सपना, और फिर बीच में बहुत सारी परिस्थिति होने, खराब परिस्थिति के कारण सपना देखना छोड़ देते हैं या वो हार मान लेते हैं, उनके लिए भी ये एक प्रेरणादायक मोमेंट रहेगा कि आप अंतिम प्रयास तक कभी हिम्मत नहीं हारो, अपना जीवन चलता रहेगा, साथ साथ में आप जो भी आपका एफर्ट है उसकी ओर एनर्जी लगाते रहो, प्रयास करो। और ये जो एक मेरे गांव में एक कहावत है, मेरी दादी माँ बहुत कहती थी, भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, तो जो कर्म है आपने किए हैं तो उसका फल ज़रूर मिलता है आपको।
तो पवन जी अभी जैसे आप मोटिवेशन की बात कर रहे थे, जैसे इस बार मैंने भी आईएएस प्री दिया और अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत सारे एस्पिरेंट हैं जिन्होंने आईएएस का इस बार Prelims दिया है, तो इस बार का सी सेट काफ़ी मतलब उथल पुथल वाला था और जीएस का पेपर भी नो डाउट बहुत टफ था। तो काफ़ी बच्चे अ, मतलब इस निराशा में है कि यार अब कैसे पढ़ाई करें, दोबारा से कैसे उठें, सी सेट को लेकर भी और प्री को लेकर भी, तो आपका इसमें क्या कहना है?
देखो यार, <clears throat> UPSC का जो एग्ज़ाम है वो बहुत अनिश्चितताओं भरा है, तो यहाँ पर हमारे लिए लाइफ का फंडा होना चाहिए hope for the best and ready for the worst. आपके सामने पहले से ये प्लान होना चाहिए कि वर्स्ट क्या हो सकता है मेरे साथ और उसका हमें प्लान होना चाहिए। तो मैं सभी को ही जो नए बच्चे हैं उनको मैं विशेष कर कहता हूँ कि आप दो तीन साल तक अच्छे से तैयारी दो, हो जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर आप है ना ज़िंदगी में निराश मत हो कि मेरा हो नहीं रहा ऐसे वैसे, क्योंकि दो तीन साल के बाद क्या होता है हमारे परफॉर्मेंस, हमारे ऊपर जिम्मेदारियाँ आ जाती है। जो बच्चे दो तीन साल से जिन्होंने दिए दे रहे हैं और हो नहीं रहा, सी सेट में देख रहा हूँ काफ़ी तनाव में, तो उनके लिए मैं यही कहूँगा कि ये आपका अंतिम प्रयास नहीं है और यूपीएससी हर साल एग्ज़ाम लेगा और ले रहा है, तो इसलिए यूपीएससी कहीं नहीं जाएगा। आप अपने तनाव को मैनेज करें, अपनी क्षमताओं को बढ़ाएं और फिर नई ऊर्जा के साथ यूपीएससी दें। मैंने भी ऐसा ही किया था, मेरे साथ भी जो है मेरा ये लास्ट अटैम्प्ट था और आपको पता ही है कि कितना स्ट्रगल पूर्ण था मेरा लाइफ, बहुत बार इंटरव्यू दिया और वहाँ रह रहा था। तो मैंने एक अपना बैकअप प्लान बनाया था कि भाई जो है आरएस में एक बार मेरा सिलेक्शन हो जाए दो हज़ार अट्ठारह में, तो मैंने यूपीएससी को ड्रॉप करके और आरएस की अच्छे से तैयारी की थी और उसमें मेरा सिलेक्शन हो गया। तो उन बच्चों के लिए मैं यही कहूँगा जो तीन चार साल से जो तैयारी कर रहे हैं कि अब आप लोगों को एक स्ट्रेस मैनेजमेंट उस पर ध्यान दो, योगा मेडिटेशन करो, थोड़ा वॉकिंग, एग्जाम से चार छः महीने का रिलैक्स हो जाओ। कॉपी आप ये सोच लो कि मेरे को तीन चार महीने तो कम से कम किताब टच ही नहीं करनी है, और योगा मेडिटेशन करो, रनिंग करो। रनिंग है वो सबसे बेस्ट होती है स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए, मैंने भी की थी रनिंग, ठीक है। और उसके बाद अपना जो एक सेकेंड प्लान ले लो कि ऐसा कोई एग्ज़ाम देख लो जो आपको साल छः महीने में आप उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हो। उसके बाद आपके अंदर एक नया ही कॉन्फिडेंस रहेगा हर चीज़ में और वो आपके झलकेगा। यूपीएससी कहीं नहीं जाएगा। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि बस मेरा तो ये अंतिम प्रयास है, रे से अगर आप आपका जब टाइम आता है तभी आप बनते हो। अब जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूँ कि जब प्रेसिडेंट ओबामा थे तो वो 48 की एज में लगभग रिटायर हो गए थे और जो जो बाइडन है वो 78 79 की एज में प्रेसिडेंट बने। तो जब आपका टाइम आएगा तब चीज़ें अपने आप फेवरेबल हो जाएगी। तो बस ये जो टाइम है इसका आप वेट करो और अपनी तरफ से बेस्ट करो बस।
और जैसे एक चीज़ है कि नौ साल दस साल का आपका ये जर्नी रही है, आपने 2012 के बाद में अपना एग्ज़ाम देना शुरू किया और ये भी नहीं कि मेहनत में हमारी कमी थी, लेकिन ये तो कंपटीशन ऐसा है कि सबका सिलेक्शन एक साथ नहीं होता है। तो नौ साल दस साल तक लगातार आपने कैसे पढ़ाई में अपने आप को सेल्फ मोटिवेट रखा आपने, और इस दौरान मतलब बहुत सारी चुनौती आती है, आर्थिक रूप से भी आती है, परिवार को भी सपोर्ट करना होता है, तो इन चीज़ों से आपने कैसे डील किया?
देखो, मैं सोचता हूँ मेरा जो एक्सपीरियंस है वो यूपीएससी जो बच्चे हैं उनके लिए एक मतलब उनके लिए लाइफ में काम आना चाहिए, लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस हो सकता है। क्योंकि जो नया एक प्रोसेस होता है यूपीएससी में कि हमें उस प्रोसेस से निश्चित रूप से 99% बच्चों को गुजरना ही होता है। एक परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं जो जल्दी से मतलब first attempt second attempt select हो जाते हैं। बाकी तो मैं जैसे मेरा बताता हूँ कि दो तीन साल के बाद 2014 के बाद से मैंने फिर पार्ट टाइम जॉब करना चालू कर दिया था। कई कोचिंगों में किया, एज ए डेंटिस्ट भी मैंने काम किया है, साथ में थोड़ी बहुत कोचिंग्स हैं तो वहाँ पर भी कंटेंट डेवलपमेंट का काम किया। और जब एग्ज़ाम आता तो मैं सारी चीज़ें छोड़ के और एग्ज़ाम की तैयारी कर ली। जैसे तीन चार दो तीन महीने भर पहले पीटी का आप पढ़ना स्टार्ट करता, महीने डेढ़ महीने, और मेंस का एग्ज़ाम है तो उसके लिए दो तीन महीने पढ़ लो और डेली आप न्यूज़पेपर पढ़ता रहो। तो आपको एक बार पढ़ना होता है। यूपीएससी की प्रिपरेशन वैसा है कि एक बार स्टार्टिंग में आप अच्छे से पढ़ लो, डेढ़ साल दो साल, तो उसमें पूरा सिलेबस हो जाए, उसके बाद आपको पढ़ना नहीं होता, उसके बाद चीज़ें रिवाइज करके एग्जाम देना होता है। तो आप खुल दे के अपना काम करते रहो, साथ साथ में एग्ज़ाम दो। तो इस तरह से कोचिंग्स और इनमें जो है मतलब काम वाम करके मैंने अपना काम चला लिया था।
एक सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि गांव के जो विद्यार्थी होते हैं, जो सपना देखते हैं कि उनको आईएएस बनना है, उनके सामने बहुत सारी दुविधाएं रहती हैं कि एक तो मन में ये सवाल रहता है कि यार हम गांव से हैं, हमें सही से गाइडेंस नहीं मिल पाएगा, हम आईएएस बन पाएंगे या नहीं बन पाएंगे, या उनकी पढ़ाई भी हिंदी मीडियम से होती है, सरकारी स्कूल या कॉलेजों में होती है, तो कहीं ना कहीं वो अपने आप को कमज़ोर आंकने लगते हैं। तो इस बारे में आप उनको क्या गाइडेंस देना चाहोगे?
देखिए, परिस्थितियाँ होती है वो आ, आपका संघर्षशील व्यक्ति होता है वो बहुत मजबूत होता है। और जैसे ऐसे कहा जाता है कि hard time creates strong man, strong man brings good time. तो हार्ड सिचुएशन जितनी होती है आप देखना, जो ज़मीनी स्तर से जुड़े हुए, ज़मीनी स्तर से उठे हुए प्रशासक है, तो आप उनको देख लो, चाहे जितेंद्र कुमार सोनी हो, चाहे समित कुमार शर्मा हो, चाहे जैसे मेरी इंस्पिरेशन थे जो गोविंद जायसवाल सर है, 2006 के आईएएस से जो रिक्शा चालक का बेटा बना आईएएस, इस नाम से उनकी हेडिंग आई। तो मैंने भी उसी दिन सोचा था कि अगर रिक्शा चालक का बेटा आईएएस बन सकता है तो ट्रक चालक का भी बन सकता है। और मैंने लास्ट अटैम्प्ट में अपना जो सपना है उसको पूरा किया। तो आप जो ग्रामीण कमज़ोर पृष्ठभूमि के बच्चे हैं तो वो बहुत संवेदनशील और बहुत अच्छे प्रशासक बनते हैं और आप कहीं भी उन लोगों से कम नहीं हो। ये आपकी एडिशनल स्ट्रेंथ है कि तमाम जो हॉस्टिलिटीज़ है उनके बावजूद आपने पढ़ाई की, कि आपने उनसे संघर्ष किया। हालांकि ये जो एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, लेकिन आप उनसे ज़्यादा बेटर हो। आपकी क्षमताएं हैं, आपकी जो कम जो मतलब ताकत है उनसे कई गुना ज़्यादा है। जिन लोगों को जो स्पून फीडेड है या जो, तो इसलिए आप अपने आप में ऐसे सोचो कि जो है मैं इनसे कितना बेटर हूँ, मैंने सारा कुछ सब कुछ अपने दम पे किया है, ठीक है। और जो है ज़्यादा जो प्रशासन प्रशासन में देखा जाए तो वही प्रशासक सफल हुए हैं जो ज़मीन से जुड़े हुए हैं, ज़मीन से उठे हुए हैं।
तो आपने देखा कैसे मतलब पवन जी ने अपनी लाइफ को जिया, यूपीएससी जर्नी को कैसे उन्होंने अपने आप को साथ में लेकर सेल्फ मोटिवेट होते हुए आगे बढ़े हैं। और मैं पवन जी को छः सालों से जानता हूँ। जब हमने दोनों ने 2016 वाला इंटरव्यू एक साथ दिया था, उसके बाद में हमारी दोस्ती आगे बढ़ी। और इस जर्नी के दौरान हमने एक दूसरे को काफ़ी, जैसे आंसर राइटिंग हम दोनों साथ मिल के करते थे, दोनों एक दूसरे के आंसर चेक करवाते थे, तो काफ़ी कुछ सीखना हुआ दोनों से। और मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ कि आपकी तरह ही हैं पवन जी और मैं आप ही की तरह हैं, क्योंकि हमारे मन में भी कई ये था कि यार पता नहीं होगा नहीं होगा, एक विश्वास था कि मेहनत पर विश्वास था कि मेहनत जो हम सही दिशा में कर रहे हैं बस हमें करते रहना है, चाहे कुछ भी हो जाए, दुनिया क्या कहती है हमारे बारे में, हम फेलियर हैं, फलाना है, लेकिन हमें एक बात पता थी कि ये जर्नी है ना हमें बहुत सिखा रही है। हम कहीं भी मतलब अपने आप को कभी असफल नहीं मान रहे थे, हमेशा यही सोच रहे थे कि एक न एक दिन अच्छा होगा। जैसे इस बार भी मैं आपको बोल रहा हूँ, जैसे मैं मेरी इतनी पढ़ाई के बावजूद जैसे मैं सी सेट में फेल हुआ हूँ, पहले कभी नहीं हुआ, तो मैं आज भी टूटा नहीं हूँ और ना आप, आपको टूटने दूंगा। जो अपने चैनल से अपने परिवार से जुड़ा हुआ ना, हमेशा आपको, आपको आपका बड़ा भाई आपके साथ खड़ा है। पवन जी हमेशा आपके लिए गाइडेंस के लिए तैयार बैठे हैं, कभी भी मतलब याद करेंगे पवन जी हमें हमेशा गाइडेंस देंगे। कहीं भी जैसे हम को-, कोशिश करेंगे कभी दिल्ली में मिलना हुआ, कोई एक सेमिनार रखेंगे, आपसे रूबरू कराएंगे एकदम सामने आके, तो ऐसे ही मिलते रहेंगे आपसे। और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, सब्सक्राइब करना। बहुत बहुत धन्यवाद।